Hello friends, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? देखिए आज हम ये एक नंबर की ड्रेस बनाएंगे और ये आप कितने भी बड़े kanha जी की बना सकती हैं। चोली बड़ी बनाइएगा और यहाँ पर भी आप पहले प्लेन घेरा बना लीजिएगा जैसे सब ड्रेसेस में बनाते हैं। उसके बाद शुरू करने से पहले हमें ये बनाना है। और ये जो बनाया है हमने ये वाली चीज़ें ये इवन रहनी चाहिए, बस इतना ही ध्यान रखना है। और आप बड़ी छोटी कैसी भी बना सकती हैं। और जीरो नंबर के लिए तो आप इतनी ही बड़ी बनाइएगा। इससे आप एक ये छोटा मतलब चोली जो है छोटी कर लीजिएगा। तो जैसे ये हमारे पफ स्टिच चौदह है उसमें बारह रखिएगा। तो ये जो हमारे जैसे यहाँ पे सात आए हैं तो उसमें छः आ जाएंगे। तो इस तरीके से बनाएंगे। चलिए देख लेते हैं हमने इसे। देखिए पहले तो हम एक नंबर की चोली बनाएंगे। इसके लिए मैंने देखिए लूँगी चौदह चेन। चौदह चेन लेने के बाद तीन चेन और लेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमने चौदह चेन लिए, उसके बाद हम तीन चेन और लेंगे। इन्हीं तीन चेन को स्किप करेंगे, चौथी चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हमें देखिए हर एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया करते हुए जाना है। तो हमारे टोटल पंद्रह डबल क्रोशिया हो जाएंगे, क्योंकि हमने जो तीन की चेन स्किप करी है एक डबल क्रोशिया हमारा ये काउंट होगा। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी ये पंद्रह डबल क्रोशिया हो गए, तीन के चेन और चौदह डबल क्रोशिया। वर्क को टर्न करेंगे, फिर से हम तीन चेन बनाएंगे। और देखिए इस चेन में एक ही डबल क्रोशिया रहने देंगे, तीन की चेन को रहने देंगे, डबल क्रोशिया काउंट होगी। नेक्स्ट चेन में हम दो डबल क्रोशिया करेंगे। और देखिए इसमें हमें क्या करना है कि फर्स्ट और लास्ट इन दोनों चेनों में तो एक एक डबल क्रोशिया रहेंगे, बीच के सारी चेन्स में दो दो डबल क्रोशिया करेंगे। ये मैं कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स हमने स्टार्टिंग में एक तीन की चेन रखी है, हर एक चेन में दो दो डबल क्रोशिया किए। लास्ट में ये तीन की जो चेन थी उसमें एक डबल क्रोशिया किया है। वर्क को टर्न करेंगे और अब यहाँ पर हम एक दो दो चेन बनाएंगे। इसके यहाँ पे इसी चेन में नहीं बनाएंगे, दो की चेन हो गई, एक डबल क्रोशिया हो गया ये हमारा। नेक्स्ट चेन में हम से अब हम ये सिंगल क्रोशिया कर रही हूँ तो ये दो हो गए हमारे, और थर्ड चेन में एक बार। तो ये देखिए तीन चेन में हमने एक एक लिया और चौथी चेन में हमें दो लेने हैं, एक दो और ये तीन। तीन चेन में एक एक और चौथी चेन में देखिए चौथी चेन में हमें ये दो बार लेना है। इस तरीके से हम अपना ये राउंड कंप्लीट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमने हर एक तीन के बाद बढ़ाया है और यहाँ पे देखिए चार चेन बची थी। देखिए हमने यहाँ इंक्रीज़ किया, इसके बाद चार बनी तो चारों में हमने कर दिया, यहाँ पे दो नहीं किए हैं। और ये हमारे पास टोटल स्टिच जो है थर्टी फोर, चौंतीस स्टिच हैं। तीन चेन लेंगे, एक, दो। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास ये थर्टी फोर है तो देखिए हमने पाँच आगे कर लिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात छोड़ करके, सात बाजू के लिए छोड़ दिए, आठवीं चेन में जा कर के बना लिया। तो हम देखिए ऐसे बनाएँगे, पाँच आगे, पाँच पाँच आगे मतलब दस हो गए आगे, दस पीछे, बीस हो गए और सात सात दोनों बाजुओं में। तो ये इस तरीके से हम डिवाइड कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरीके से डिवाइड किया है, पाँच पाँच दोनों में आगे, दस पीछे और सात सात बाजुओं के लिए चौंतीस थे, इस तरीके से डिवाइड कर लिए। अब हम एक राउंड और बनाएँगे जिसमें हमें हाफ डबल क्रोशिया करना है, या सिंगल क्रोशिया भी कर सकते हैं या हाफ डबल क्रोशिया कर सकते हैं। तो देखिए हाफ डबल क्रोशिया ऐसे होता है, इसे लिया, तीनों को एक साथ निकाल दिया। तो मैं ये वाला राउंड एक बना लेती हूँ पूरा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी चोली बन करके तैयार हो गई है। देखिए थर्ड चेन में जा कर के ये जो तीन चेन ली थी, यहाँ पे जा कर के स्लिप स्टिच करके ज्वाइन करेंगे और धागे को थोड़ा साइड में ले जाएँगे, वहाँ से हम घेरा स्टार्ट करेंगे। और साइड से ही बनाना चाहिए क्योंकि हम चेन when लेकर के बनाते हैं तो यहाँ सामने ही पड़ जाता है फिर। तो देखिए इस तरीके की चोली बनी है एक नंबर kanha जी के लिए। देखिए फ्रेंड्स, अब हम राउंड बनाना स्टार्ट करेंगे। तो पहले हमें, मैं देखिए साइड में ले आई हूँ धागे को, इधर साइड में ला करके पहले हमने तीन की चेन बना ली, इसी में हमने इसी चेन में एक बार डबल क्रोशिया और बनाया। नेक्स्ट चेन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, उसके नेक्स्ट हम दो बनाएंगे। इस तरीके से हमें अपना ये राउंड कंप्लीट करना है, एक चेन में एक बार और एक चेन में दो बार। देखिए दो बार हो गया और देखिए इसकी अगली वाली चेन में एक बनाना है। तो इस तरीके से हम अपना राउंड ये कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए राउंड के एंड में आ गए हम। यहाँ पे हमने एक ये वाली देखिए चेन में लास्ट में एक डबल क्रोशिया किया है। जो पहले तीन की चेन से स्टार्ट किया था उसमें स्लिप स्टिच करके ज्वाइन करेंगे। फिर से हम तीन चेन हमने ये बना ली और तीन चेन और बनाएंगे। टोटल हमने छः चेन बनाई हैं। नीचे से हमें एक चेन, देखिए ये वाली चेन हमने, देखिए ये वाली, इसके वाली स्किप करी और नेक्स्ट चेन में हमें एक डबल क्रोशिया बनाना है। तो देखिए इस तरीके का हो जाएगा ये। फिर से हम एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे, नीचे एक चेन स्किप करेंगे, नेक्स्ट चेन में हमें डबल क्रोशिया बनाना है। फिर से इसी को रिपीट करेंगे, तीन चेन, नीचे से एक चेन स्किप करके सेकंड वन चेन में, सेकंड चेन में मतलब देखिए इसमें डबल क्रोशिया करना है। तो इस तरीके से हमें ये अपना राउंड कंप्लीट। देखिए एंड में आ गए हम।
ये हमने जो छः चेन बनाई थी, इसकी थर्ड चेन में जा कर के स्लिप स्टिच करके ज्वाइन करेंगे। इस तरीके से हमने ज्वाइन कर लिया। एक, दो, तीन, देखिए तीन चेन बनाई हमने। फिर देखिए ये वाला जो हमारा होल है, यहाँ पे जो तीन की चेन है, यहाँ पे हम एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो देखिए हमने एक डबल क्रोशिया बना दिया। थोड़ा स्टिच लंबा रखेंगे और यहाँ पे हमें एक पफ स्टिच बनाना है। ये जो हमने डबल क्रोशिया बनाया है अभी अभी, देखिए देखिए ये जो हमने डबल क्रोशिया बनाया है, इसके ऊपर हमें एक पफ बनाना है। एक, दो, तीन और ये चार, एक साथ ले लिया। अब नेक्स्ट में होल में गए, यहाँ पे भी हमने एक डबल क्रोशिया बनाया। देखिए इस तरीके से धागे को थोड़ा सा ऐसे लंबा रखेंगे हल्का सा, और ये जो हमने डबल क्रोशिया अभी बनाया है उस पर हमें एक पफ बनाना है। और सारे स्टिच को एक साथ निकाल देंगे इस तरीके से, चल लेंगे। धागा लिया और नेक्स्ट में गए, यहाँ पे हमने एक डबल क्रोशिया बनाया पहले। स्टिच को थोड़ा लंबा करेंगे और ये जो हमने डबल क्रोशिया लिया है इस पर हमने एक पफ बनाना है। दो, तीन और ये चार, चार लेके पफ बनाया, एक साथ निकाल दिए, चेन ली। तो इस तरीके से हमें ये अपना राउंड कंप्लीट कर लेना है। देखिए कंप्लीट हो गया हमारा। जहाँ से हमने स्टार्ट किया है वहीं पर हम स्लिप स्टिच करके ज्वाइन कर देंगे। और देखिए ये जो हमने पफ बनाए हैं ये हमारे इवन नंबर में होने चाहिए, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, इस तरीके से। तो देखिए हमारे फोर्टीन है, चौदह, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, दो, चौदह, ठीक है। अब हम वाइट कलर के धागे को नहीं कट करेंगे और ये मैं पर्पल कलर का लगा रही हूँ। यहीं से हम पर्पल कलर का धागा ज्वाइन करेंगे यहाँ पे।
यहाँ पे देखिए हम एक सिंगल क्रोशिया कर लेंगे। फिर हम एक, दो, तीन, चार और ये पाँच पाँच चेन बनाएँगे। देखिए यहाँ पे दोनों पफ के बीच में एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे। फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, दोनों पफ के बीच में एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे। इस तरीके से हमें ये अपना राउंड कंप्लीट कर देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये राउंड कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे जो सिंगल क्रोशिया बनाई थी हमने पहले, उसी में जा कर के स्लिप स्टिच करके ज्वाइन करेंगे। और यहाँ पे ये वाला धागा छोड़ देंगे, वाइट वाला, पर्पल ले लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम इस धागे को निकाल लेंगे। अब देखिए हमें पहले तो हमें चेन बनानी है। एक, दो, तीन, चार, चार चेन बनाई हमने। और देखिए दो बार हमने धागा लिया। इसमें हमें ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। पहले एक बार ये एक चेन निकाल दी, इसके बाद दो, फिर इसके बाद दो और लास्ट में ये दो। दो बार धागा लिया, क्या एक बार पहले ये चेन निकाली, दूसरे में ये दो निकाले, ये निकाला और ये चार बार। देखिए फ्रेंड्स, दो, चार, छः, आठ और एक नौ। और अब हम इसमें नौ हुए हैं, पंद्रह ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे इसी तरीके से। पंद्रह बना लेती हूँ मैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारी पंद्रह ट्रिपल क्रोशिया हो गए। एक चेन बनाई, फिर से हम दो बार भर लेंगे और एक स्किप करेंगे नेक्स्ट वाले में। यहाँ पे हम फिर से इसी पैटर्न को रिपीट करते हुए पंद्रह ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये मैं बना लेती तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये लास्ट वाला भी कंप्लीट हो गया है। देखिए एक चेन ले ली हमने और ये जो चार चेन बनाई थी इसकी देखिए चौथी चेन में जा कर के ऐसे स्लिप स्टिच करके ज्वाइन कर देंगे, चेन लेके धागा कट कर देंगे। ये धागा हमें यहीं पे कट कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके की हमारी ड्रेस बन करके दिख रही है अभी। अभी इसके आगे हम बनाएंगे। तो देखिए जैसे कि यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं, है ना। तो देखिए ये वाली वाइट वाली जो चेन है इसको और इसको लेकर के ये हम वाइट कलर का धागा देखिए यहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे। पहले तो हमने वाइट कलर का धागा ऐड कर लेना है यहाँ पे।
इस तरीके से वाइट कलर का धागा ऐड कर लेंगे। और ये जो हमारी फ़र्स्ट चेन है, देखिए देखिए सबसे फ़र्स्ट वाली जो चेन है यहाँ पे, पहले तो हम यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया करेंगे इस तरीके से, फिर लेंगे हम तीन चेन तीन चेन ली, एक चेन को हमें देखिए स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में हमें फिर से एक सिंगल क्रोशिया कर लेना है। फिर से तीन चेन लेंगे, एक चेन स्किप करेंगे, नेक्स्ट चेन में हम सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर से एक चेन, तीन चेन लेंगे, नीचे की एक चेन स्किप करेंगे और नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया करेंगे। इस तरीके से हम यहाँ तक आते हैं। पहले देखिए एंड में आ गए हम, तीन चेन बनाई हमने, एक चेन स्किप करेंगे और नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया कर देंगे। और देखिए यहाँ पर इसको और इसको लेकर के ऐसे यहाँ पे भी ऐसे लंबा सा स्टिच बना के सिंगल क्रोशिया कर देंगे। तो देखिए हमें इस तरीके से अपना ये राउंड कर लेना है। पहले सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर तीन चेन, फिर सिंगल क्रोशिया, फिर तीन चेन, फिर सिंगल क्रोशिया। देखिए सिंगल क्रोशिया हो गया। फिर से वही रिपीट करेंगे जो भी हमने पीछे किया है। फर्स्ट वाली चेन में सिंगल क्रोशिया किया, तीन चेन बनाई, एक स्किप करेंगे चेन और थर्ड चेन में देखिए सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो इसी तरीके से हमें ये अपना राउंड पूरा कंप्लीट कर लेना है। और फ्रेंड्स मैं आपको ये वाला पूरा करके और चोली की किनारी बना करके तो मैं आपको पूरी करके ड्रेस को दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स बनने के बाद हमारी ड्रेस कुछ ऐसी दिख रही है। मैंने ये चोली पर किनारी बना ली है, ये मैंने बहुत सारी वीडियोस में दिखाया हुआ है, इसलिए यहाँ पे नहीं दिखाया है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.